ये वीडियो देखा आपने ये वीडियो है भगवान राम लला की मूर्ती का इस वीडियो में आप देख रहे होंगे कि किस तरह से भगवान राम की ये मूर्ती आखे जपकाती दिखाई दे रही है राम लला की ये वीडियो इतनी मन महो देने वाली है कि इसे देख आपको भी ऐसा लग रहा होगा कि असल में राम लला अपनी पल के जपका रहे है दोध्या के राम मंदर में भवे उगाटन के दिन से ही सभी उम्मीदों को पूरा कर दिया है 500 सालों के लंबे इंतजार के बाद भगवान राम अपने गर्व ग्रह में विराजित हो चुके है इस खास मौके पर देश भर में दिवाली मनाई गई एक राष्ट्रे उत्सव की तरह इस समहारों को मनाया गया था जिसमें करोणों के श्रधालों की भी इड़ाई थी इस उत्सव में भगवान राम को 500 साल बाद घर मिलने की खुशी जाहिर की गई सबसे ज़्यादा सुर्खियां बटोरने वाली कोई और नहीं बलकि यह 51 इंच की राम लिला की भव्वे मूर्ती थी सोने से सरोबार यह मूर्ती फूलों से सजी इस दिव्वे मूर्ती का अनावरन आयोध्या मंदिर में भव्वे प्राण परतिश्चा समहारों से ठीक पहले किया गया था और यह मूर्ती जो आप देख रहे हैं यह असल में आखे जपकाते भगवान राम नहीं बलकि AI जनरेटेड भगवान राम की मूर्ती है सोचल मेडिया पर राम लिला की यह मूर्ती पर AI के प्रयोग का एक वीडियो वायरल हो रहा है इस वीडियो में वे पलक जपकाते साफ तोर पर दिखाई दे रहे हैं लोगों ने इस वायरल हो रहे वीडियो पर कई तरह तरह की कॉमेंट्स किये है किसी का खहना है कि यह पहली बार है जब AI ने अपना बहतरीन जॉब निभाया है किसी दूसरे व्यक्ती ने कहा कि AI तो डेंजरस है लेकिन यह क्लिप बहत खुब सूरत है तीसरे व्यक्ती ने कहा कि यह आखों में आसू लाने के लिए पर्याप्त है क्लिप पर अब आपका का खहना है हमें कमेंट करके अपने राय जरूर दिजेगा धन्यवाद